स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल टेस्टी एक्सपीरियंस में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी एंड स्पाइसी आलू मटर की सब्ज़ी। ये रेसिपी मैं खासकर आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। ये बहुत ही इजी रेसिपी है। आप अपने घर पे बहुत ही इजीली इसे बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं लगेगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं।
तो हम प्रेशर कुकर ले लिए हैं, उसमें ले लिए हैं पानी। और ये है मटर, जिसे हम रात भर पानी में फूलने के लिए डाल दिए थे। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से फूल गया है। अब हम इसको डाल देंगे पानी में। और ये हमारा दो मीडियम साइज़ का आलू, जिसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं, देख पा रहे हैं आप, इसे भी हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे। और आलू और मटर को हम मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी लगाएँगे। तो चलिए अब हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और इसे अब हम गैस पे चढ़ा देंगे। तो अभी हम गैस को ऑन कर लेते हैं और फिर इस पे बैठा देंगे कुकर। तो अब हम इसमें तीन सीटी लगने देंगे। अब हम सब्ज़ी के लिए मसाला तैयार करेंगे तो हम इसके लिए एक पेस्ट बना लेंगे। प्याज, लहसुन और ये है दो हरी मिर्च, इसको हम एक पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए अब हम बनाते हैं ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए हम गैस पे पैन को चढ़ा दिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे तेल। तेल हमारा गर्म हो गया, अब हम इसमें डाल देंगे जीरा और इसमें हरी मिर्ची को डाल देंगे। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें प्याज। इन सबको अच्छे से कुक कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये एक हम छोटे साइज़ का टमाटर कट कर लिए थे, इसे भी हम इसी में डाल देंगे। इसको चला लेंगे इसमें। अब प्याज, लहसुन और मिर्ची का जो पेस्ट हमने बनाया था, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसे चला लेंगे। इसका कच्चापन जाने तक इसे पका लेंगे तेल में। तो ये देखिए, प्याज और लहसुन का कच्चापन खत्म हो गया, उसमें का जितना पानी था वो भी सूख गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। हल्दी पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, और अब डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, जितना तीखा खाते उतना ही डालें। और ये थोड़ा सा डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर आता है बहुत अच्छा। और थोड़ा सा देखिए डाल देंगे इसमें गरम मसाला। अब इन मसालों को हम अच्छे से कुक कर लेंगे।
तो इसका पानी पूरी तरह से सूख गया, इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे पानी। ये देखिए, थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, बस मसालों को अच्छे से फ्राई करना है। इस तरह से मसालों को मिला लेंगे हम और इसे एकदम लो फ्लेम पे ही हम कुक करेंगे, इससे मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम मसाले में नमक ऐड कर देंगे। कम ज़्यादा जितना आप खाते हैं उसके हिसाब से आप ले लें नमक इसमें। और नमक को भी हम मसाले में मिला लेंगे। अब इसे और कुक करेंगे जब तक मसालों में से तेल अलग ना हो जाए। तो मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से कुक हो गया, आप देख पा रहे हैं मसाले में से तेल अलग हो गया है। दिखा देते हैं आपको, ये देखिए। अब हम इसमें डाल देंगे आलू और मटर जो बॉईल करके रखे हुए थे। तो ये देखिए हमारा मटर बहुत ही अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें डाल देंगे इसे। और इसे चला लेंगे मसालों में अच्छे से। अब हम सब्जी को मसाले में अच्छे से भूंज लेंगे। इससे मसालों का जो सोनापन है वो सब्जी में अंदर तक जाएगा, जिससे सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी हमारी। तो ये देखिए हमने इसे मसाले में अच्छे से भूंज लिया है। तो इसे देख करके ही पता चल रहा होगा आपको कि सब्जी कितनी टेस्टी बनी होगी। तो आप इस सब्जी को इस तरह से ज़रूर अपने घर पे बनाएं। अब हम सब्जी में पानी ऐड कर देंगे और पानी में भी इसे हम 10 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेंगे। तो अब इसे हम ढक देंगे। ढक करके इसे 10 मिनट तक कुक कर लेंगे। तो चलिए ढक्कन हटा के देखते हैं सब्जी। तो ये देखिए, ये तो देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है और ये हो भी गई है। ये पूरी तरह से पक गई है हमारी सब्जी मसाले में। और अब हम इसे सर्व करेंगे।
तो हमारी सब्ज़ी बन के हो चुकी है बिल्कुल रेडी। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इसे चावल, दाल, रोटी, चपाती जिसके साथ मन करे आप इसे खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनी है। आप भी बनाएँ और खाएँ और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि सब्ज़ी कैसी लगी आपको। और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें नए नए वीडियो के।